देखे आज का दिन एक अथियास से एक दिन है दुनिया के सबसे बड़े लोकतंद्र भारत की संसद में नौ गठिस संसद और नौ निर्वाचित लोकसभा के माननी अध्यक्स सियोम बिरला जी ने आपात काल के पचास वर्ष पूर्ण होने पर आपात काल के विरोध में एक निंदा प्रस्ताव पारित किया है मैं उनके इस प्रियास के लिए मानने सिय बिरला जी का हिरदै से अविनंदन करता हूँ उन्हें अंतहकरण से धन्यवा देते हुए सभी नौ निर्वाचित मानने संसा सभस्यों को अपनी हिरदै से बधाई भी देता हूँ और इस प्रस्ताव के लिए आभार भी ब्यक्त करता हूँ हम सब जानते हैं कि 25 जून 1975 मध्य रातरी में पद्कालीन कॉंग्रेस नित्रत्व की सरकार ने सिमती इंद्रा गानी जी के नित्रत्व में उस सम्विधान का गला गोंटें का कारे किया था जिस सम्विधान की सपत लेकर के वह देश की प्रधानमंत्री बनी थी यहना केवल सम्विधान का गला गोंटें का उनकी प्रियास कुछ सित प्रियास थे बलकि एक प्रकार से लोकतंत्र की हत्या करने का प्रियास था पचास वर्स बेदने के उपरांत कॉंग्रेस के इस काले कारणामों को जनता तक पहुँचाना या उस्यक है आज भारत की संसत ने वही कारे किया है क्योंकि कॉंग्रेस की निकाव वर्तमान निक्तरत्व जिस तरीके से देश की जनता को गुम्रह कर रहा था समिधान के नाम पर आरक्षण समाप्त करने के नाम पर इसके लिए उनके काले कार नामों से देश की जनता को उगत कराना त्यंता उस्यक है पराज भारत की संसद ने वही एत्यासिक कारे किया है कॉंग्रेस भले ही चेहरे बदले हो लेकिन आज उसका चरितर आज भी वही अधिनायकवादी है ताना साही पून है लोग तांत्रिक मुल्यों और समयधानिक संस्थाओं पर आज भी उसका विश्वास नहीं है और इसी लिए भारत की हर समयधानिक संस्थाओं को कड़ घरे में खड़ा करना भारत के बाहर जाकर के भारत के लोग तंद्र पर भारत की चुनाव की प्रक्रिया पर प्रशन खड़ा करना इनकी फितरत बन चुकी है कौन नहीं जानता है कि कॉंग्रेस ने समिधान लागू होने से लेकर के 2014 तक 75 बार भारत के समिधान में संसोधन किये कौन नहीं जानता है कि अनुछे 356 का दुर्प्यों करते वे 90 बार कॉंग्रेस ने विभिन राज्यों की सरकारों को लोकतांत्रिक तरीके से चुने गई सरकारों को परखास्त करने का काम किया था कौन ही जानता है कि अपने राजनितिक स्वार्थों के लिए कॉंग्रेस ने देश की अखंड़ता के साथ खिलवार किया और कॉंग्रेस के इन काले कारणामों की एक लंबी फेरस्त में आपात काल भी आता है आपात काल कि इस काला गाली घटा को वर्तमान पीड़ी का उगत कराने के लिए आज देश की संसद ने एक एथ्यासिक निर्णे लेकर के यह निंदा प्रस्ताव पारित किया है यह सच्मुच एक अविनिंदनी प्रियास है वर्तमान पीड़ी को बताने का प्रियास है मैं नौ गट़ा संसद और नौ निर्वाचित लोक सभा के मानने अध्यक सियोम बिरलाजी का है इस सासी कदम के लिए हिर्दे से विनंदन करता हूँ सभी नौ निर्वाचित मानने संसद सदस्यों को हिर्दे से वधाई देता हूँ और विश्वास रेक्ट करता हूँ कि वर्तमान पीड़ी को हमारी देश की संसद इसी प्रकार से इतियास के अलग-अलग कालखंड में देश के साथ किन लोगों ने किस प्रकार का बिवार किया है इस से उगत कराने का कारेगर भारत की संसद करेगी तो भारत की वर्तमान पीड़ी नकियोवल उनकी प्रतिकर्तग्य होगी बलकि उनका मार्क दर्शन प्राप्त करते भी एक नए भारत के निर्मान में अपना योगदान दे पाएगे अधियोगी आदितनात को आप सुन रहे थे जो बता रहे थे कि कांगरिस ने आपात का लगाया था और आज का दिन काफी एत्यासिक है उन्होंने उम बिरलाजी को बढ़ाई दी और कांगरिस पर करारा हमला बोला